Hello friends, this is Raj Yadav and welcome to smart CG update. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम ये देखने वाले हैं कि जितने भी आईटीआई के कैंडिडेट हैं, ठीक है, जितने भी आईटीआई वाले कैंडिडेट हैं जिन्होंने फॉर्म फिलअप किया हुआ था, तो उनका आज जो है मेरिट लिस्ट जारी होने वाला है। ठीक है, मेरिट लिस्ट जारी हो हो गया है समझ लीजिए, और मेरिट लिस्ट उनको देखने के बाद अपने इंस्टीट्यूट में एडमिशन भी लेना है। तो आ, इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि आप अपना मेरिट लिस्ट कैसे देख सकते हैं, आपका सिलेक्शन हुआ है कि नहीं हुआ है, ये आप कैसे देख सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों क्या करना है, आपको गूगल ओपन कर लेना है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिलता रहेगा। ठीक है, अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों गूगल पर आने के बाद आपको टाइप कर लेना है cg iti, ठीक है, बस cgiti लिख करके आपको टाइप कर लेना है और जैसे ही पेज ओपन होगा तो आपको कुछ इस तरह का वेबसाइट दिखाई देगा। आप यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ है C G I T I dot C G state dot G O V dot in. अब दोस्तों इसी पर आपको क्लिक कर लेना है। ध्यान दीजिए, इसी वेबसाइट पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का आपका इंटरफेस ओपन हो जाएगा और ये जो है cgiti का वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है। ठीक है, और इस ऑफिशियल वेबसाइट पर थोड़ा सा जैसे ही आप नीचे जाएंगे तो आप यहाँ पर देख पाएंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, मैं हाईलाइट कर देता हूँ, ऑनलाइन एप्लीकेशन 2021। ठीक है, तो इसी ऑनलाइन एप्लीकेशन 2021 पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, आपका आ, ये लोड होने स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, नेट थोड़ा सा स्लो है तो थोड़ा सा वेट करिएगा। तो जैसे ही ये नया पेज ओपन होगा तो कुछ इस तरह का वेबसाइट, इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन आप देख सकते होंगे ऑनलाइन एप्लीकेशन 2021, तो इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, ओके के बटन को क्लिक कर दीजिएगा और आपका इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब जैसे ही ये ओपन होगा आप देख सकते हैं यहाँ पर लॉगिन करने का ऑप्शन आपको दिया गया है, ये लॉगिन है। ठीक है, यहाँ mobile नंबर आपको डालना है, यहाँ अपना पासवर्ड डाल देना है जो आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त आईडी और पासवर्ड बनाया था, तो mobile नंबर और पासवर्ड डालना है। अगर आप भूल गए होंगे तो यहाँ पर से आप फॉरवर्ड पासवर्ड को, को भी क्लिक करके अपना जो पासवर्ड है वो बैकअप कर सकते हैं। तो इस तरह से कर लेंगे। ठीक है, mobile नंबर और पासवर्ड डाल देंगे और यहाँ पर एक कैप्चा कोड भी डालना है, जो कि ये जो लिखा हुआ है, जो भी लिखा हुआ है, ठीक है, जो कैपिटल लेटर में उसको कैपिटल लेटर में करिएगा, जो स्मॉल लेटर में उसको स्मॉल लेटर में ही, जैसे का तैसा। उसके बाद ये तीनों बॉक्स फिलअप करने के बाद यहाँ पर जो सबमिट का ऑप्शन है, सबमिट बटन है, उस पर क्लिक कर दीजिएगा। ठीक है, तो इसके आगे की प्रोसेस मैं यहाँ पर आ, सभी जो जानकारी है उसको एंटर करके आगे की प्रोसेस आपको बताता हूँ। ठीक है, तो पूरी जानकारी एंटर करने के बाद जस्ट आपको सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। चलिए आगे की जानकारी देखते हैं।
अब दोस्तों जैसे ही आप सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का पेज आपका ओपन हो जाएगा। ठीक है, प्रवेश हेतु सामान्य निर्देश, ये वाला पेज आपका ओपन होगा। इसको आप नीचे जैसे ही स्क्रॉल करेंगे तो पूरा स्क्रॉल करने के बाद आपका ये बटन आपको दिखाई देगा I accept का। ठीक है, I accept के बटन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। आपके अकाउंट में जैसे नीचे आएंगे तो कुछ इस तरह के ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, जैसे कि पेमेंट डिटेल देखना है अगर आपको, ठीक है, पेमेंट का भुगतान का विवरण जानना है यहाँ पर से देख सकते हैं। इसके अलावा उसके नीचे जो है माई प्रोफाइल का एक ऑप्शन दिखाई देगा। ठीक है, माई प्रोफाइल है और ये आवेदन जोड़े सुधारे, इस तरह का ऑप्शन, एड एडिट एप्लीकेशन, इस तरह का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों उसी के ठीक नीचे आपको एक माई इनरोलमेंट का ऑप्शन दिखाई देगा, माफ़ कीजिएगा माई अलॉटमेंट का ऑप्शन दिखाई देगा, मेरा आवंटन, और यहीं पर होगा दोस्तों आपका काम। ठीक है, मेरा आवंटन, इसी पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट यहाँ पर ओपन हो जाएगा कि आपको आपकी मेरिट लिस्ट यहाँ से दिखाई देने लगेगी। दोस्तों मेरिट लिस्ट यहाँ पर से आपको दिखाई देगी, हेडिंग में लिखा होगा मेरिट लिस्ट और स्टेटस यहाँ पर आपको दिखाई देगा। ये देखिए, देख सकते हैं स्टेटस लिखा है और यहाँ पर मैंने एक फॉर्म एक भाई का ओपन किया हुआ है जिसमें नॉट सेलेक्टेड लिखा हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर नॉट सेलेक्टेड लिखा हुआ है। दोस्तों अगर आपका सिलेक्शन हो गया होगा तो यहाँ पर सिलेक्टेड लिखा होगा, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर आपका सिलेक्टेड लिखा होगा। और उसके ठीक उसके नीचे जाएंगे तो आपका जो नेम, ठीक है, मेल फीमेल और आईटीआई और ट्रेड, आईटीआई का ट्रेड, ट्रेड अफिलिएशन सभी कुछ यहाँ पर लिखा होगा। चूँकि ये नॉट सेलेक्टेड का फॉर्म है इस वजह से ये ब्लैंक दिया हुआ है। अगर आपका सेलेक्ट हो गया होगा तो यहाँ पर आपकी पूरी जानकारी यहाँ पर फिल होगी और यहाँ पर प्रेफरेंस वगैरह हर एक चीज़ पूरी डिटेल आपकी लिखी होगी। ठीक है, आपका पूरा जो है जानकारी यहीं पर लिखी होगी। यहाँ पर सीट नंबर है, प्रेफरेंस है, हर एक जानकारी यहाँ पर आपकी दी हुई होगी और इसी के जरिए आप समझ आ, समझ जाएंगे कि आपका अलॉटमेंट हो चुका है। ठीक है, किस आईटीआई में हुआ है और किस संस्था में जाकर के आपको एडमिशन कराना है। दोस्तों एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर जो है पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन के आवेदकों आवेदनों को सम्मिलित करके जो है प्रथम एवं द्वितीय रजिस्ट्रेशन के आवेदन को सम्मिलित करके जो एसएमएस द्वारा आवेदकों को सूचित किया जाना है, ठीक है, मैसेज भेज करके सूचित किया जाना है। और द्वितीय चयन सूची जो डिस्प्ले करना है उसका डेट इकतीस अगस्त यानी आज का डेट दिया गया है। तो पिछले बार जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी हुई थी तो वो शाम को पाँच बजे जारी हुई थी, इसको ध्यान दीजिएगा, ठीक है, शाम को पाँच बजे जारी हुई थी। तो हो सकता है may be second merit list भी शाम को पाँच बजे तक ही जारी होगी, तो पाँच बजे का वेट कीजिएगा। जैसे पाँच बजे का उसके बाद आप अपना जो है आईडी पासवर्ड डाल करके अपना अकाउंट चेक कर लीजिएगा और आई होप जो है पाँच बजे के बाद आपको अपना मेरिट लिस्ट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और इसके बाद जो नोटिस चिपकाने की बात यहाँ पर की गई है कि संस्था के नोटिस बोर्ड पर आवेद आवेदकों की द्वितीय सूची चस्पा करना है, वो भी पाँच बजे के बाद ही चिपकाई जाएगी। तो अगर आपको पता करने जाना है इंस्टीट्यूट तो शाम को या फिर कल आप जो है पता कर सकते हैं। और एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, यहाँ एडमिशन लेने की जो तारीख है वो एक सितंबर से तीन सितंबर तक की गई है, ठीक है।
तो यहाँ पर जो एक से तीन सितंबर तक आप एडमिशन ले लेंगे और इसके द्वारा कोई अतिरिक्त समय आपको प्रदान नहीं किया जाएगा, इस पर ध्यान दीजिएगा। जिनका भी लिस्ट में नाम आ जाता है वो कल परसों जा कर के एडमिशन करा लेंगे, इसके बाद अतिरिक्त समय तीन तारीख के बाद आपको नहीं दिया जाएगा, इसको आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए ठीक है, ये एक जानकारी थी आप लोग के लिए। पाँच बजे का वेट कीजिए और पाँच बजे के बाद आपको अपना लिस्ट देखने को मिल जाएगा। हो सकता है पहले भी आ जाए लिस्ट, लेकिन मैं अधिक से अधिक जो है टाइम आपको बता रहा हूँ कि अगर नहीं आता है तो पाँच बजे तक ही लिस्ट आएगा, क्योंकि फर्स्ट मेरिट लिस्ट पाँच बजे ही आया था। चलिए ठीक है, इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।